Hello everyone, स्वागत है आप सबका। मेरा नाम है Praveen Chakraborty और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं एक jee advance के एक और बेहतरीन क्वेश्चन की ओर। ये जो क्वेश्चन है आप क्वेश्चन पढ़ सकते हैं अपनी स्क्रीन पे और क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि जो क्वेश्चन है वो डायमेंशन से है, ठीक है। क्वेश्चन को पढ़िए वीडियो को पॉज करके, ठीक है, और आराम से बताइए मुझे कि क्या ऑप्शन होना चाहिए कमेंट सेक्शन में। तो आई होप आपने वीडियो को पॉज करके इसे सॉल्व किया होगा, ठीक है। चलिए मैं आपके लिए क्वेश्चन एक बार पढ़ देता हूँ। क्वेश्चन क्या कर रहा है कि physical quantity S is defined as S is equal to E cross B by mu naught. Mu naught क्या होता है? Absolute permeability of free space, ठीक है। वेयर ई इज क्या है? Electricfield, बी इज क्या है? मैग्नेटिक फील्ड है, म्यू क्या है? यहाँ दे दिया, देखिए एब्सोल्यूट परमिएबिलिटी यानी परमिएबिलिटी ऑफ फ्री स्पेस, ये लिख दिया है क्वेश्चन में। तो आपसे पूछा है कि the dimension of S are the are the same as the dimension of which of the following quantity. S की जो डायमेंशन है वो किसके डायमेंशन से मैच करेगी, ये आपसे पूछा गया है, ओके। तो आप मुझे बताइए कि इसमें से कौन सा डायमेंशन सही हो सकता है, ठीक है। पहला है energy by charge by current, ठीक है, force by length into time, energy by volume और पावर बाय एरिया, ओके। तो देखिए इसे किस तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व करिए, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। मैं इसका तो आंसर आपको डायरेक्टली बता देता हूँ कि ये जो क्वांटिटी है ये आप electrodynamics जब आप पढ़, ठीक है, electrodynamics जब आप पढ़ेंगे इस चीज़ को तो आपके लिए बहुत कॉमन सी चीज़ें हो जाएगी। इस एस को बोलते हैं एक तरीके से, आपको इसका नाम याद रखना है, इसको कहते हैं poynting vector के नाम से जानते हैं, ठीक है। और poynting vector होता क्या है वो आप ध्यान से समझिए, देखिए मैं बता रहा हूँ यहाँ पे। देखिए poynting vector जो है वो होता है E cross B by mu naught, जिसे हम कहते हैं it represent energy flow per second per unit area, okay. किसी भी एक छोटे एरिया से, ठीक है, एक सेकेंड में पर यूनिट एरिया, पर यूनिट इतना एरिया है उसके पर यूनिट एरिया से एक सेकेंड में, पर सेकेंड में आप जब भी कहें कितना एनर्जी फ्लो कर रहा है, that is known as Poynting vector. और poynting vector को लिखने का ही तरीका है एस बराबर E cross B by mu naught, S E cross B by mu naught. तो आपको चाहिए इस तरीके से। अब चूंकि एज द डेफिनेशन अभी आपको सजेस्ट कर चुका हूँ, देखिए कि एस बराबर energy by area into time है, तो एनर्जी बाई जो एरिया होता है वो होता है पावर बाई क्या होता है, सॉरी एनर्जी बाई टाइम, ठीक है। आप पढ़े होंगे पावर का डेफिनेशन वर्क बाई टाइम, तो energy by time is called power, power by area. तो उस हिसाब से आप देख सकते हैं इसका जो डायरेक्ट आंसर है वो होगा ऑप्शन नंबर डी। फिर भी हम इसे एक दूसरे तरीके से बनाएंगे जो बेसिक आपको फंडामेंटल डायमेंशन का पता है उसके थ्रू से, अल्टरनेट मेथड्स के थ्रू से चले जाएंगे। देखिए ध्यान से, आपको पता है कि electricfield का होता है फोर्स पर यूनिट डिस्टेंस, ओके। तो फोर्स का जो होता है वो आपको पता है एम एल टी माइनस टू, और एरिया का होता है, सॉरी यहाँ जो चार्ज होता है चार्ज का ए इंटू टी है।
<clears throat> बट कोई कोई क्या लिखता है, आई इंटू टी भी लिखते हैं। तो अगर आप इस चीज़ को फॉलो करते हैं तो यहाँ से आप देख सकते हैं एम एल टी के पावर में माइनस थ्री और ए माइनस वन, ये electricfield का डायमेंशन फार्मूला हो जाएगा। उसी तरीके से बी जो होता है, बी क्या होता है, E by B, electricfield by velocity. Electricfield का डायमेंशन अभी मैं लेके आया हूँ, क्या है, एम एल टी के पावर में माइनस थ्री बाई ए के पावर में माइनस वन, और वेलोसिटी का क्या होता है, एल टी माइनस, वेलोसिटी का क्या होता है, L T minus one. Okay, तो जब हम इसे सॉल्व कर रहे हैं तो देखिए एम एल और एल तो ऐसे भी कैंसिल हो जाएंगे, तो टी के पावर में माइनस टू और ए के पावर में माइनस वन, ये हो गया बी, <clears throat> ये बी का डायमेंशन हो गया। अब आपको चाहिए म्यू नॉट का डायमेंशन। देखिए म्यू नॉट का डायमेंशन लगाने के, निकालने के लिए हम क्या चाहेंगे, हम लगाएंगे बायो सेवेट लॉ। तो बायो सेवेट लॉ से आपको पता है, बायो सेवेट लॉ आपको पता ही होगा, बी एस एल जिसको कहते हैं, क्या होता है, mu, mu naught by four pi into I D L sine theta by R square. तो यहाँ से अगर हम म्यू नॉट के लिखने की कोशिश कर रहे हैं, देखिए ध्यान से, म्यू नॉट फोर पाई तक, फोर पाई का तो कोई डायमेंशन नहीं होगा तो इससे हटा ही देते हैं। तो D B into R square by I D L, D B का जो होता है वो मैग्नेटिक फील्ड, डी बी क्या है एक्चुअली मैग्नेटिक फील्ड का ही स्मॉल मैग्नेटिक फील्ड है, तो इस बट उसका डायमेंशन थोड़ी चेंज हो जाएगा। तो अगर हम इसे M T minus two A minus one, ये हो गया magnetic field, L R square यानी L square current A D L length, एक एल एक एल ऐसे भी कट जाएगा, देखिए ध्यान से बता दे रहा, एक एल एक एल ऐसे भी हट जाने वाला है, ए के पावर में आपका माइनस टू हो जाएगा और यहाँ जो म्यू नॉट का जो डायमेंशन आ जाएगा M L T minus two A minus one. Okay, अब देखिए ध्यान से यहाँ से, तो जब आपको फॉर्मूला दिया हुआ है S is equal to E cross B by mu naught होता है, तो आपको ई का डायमेंशन, बी का डायमेंशन डिवाइडेड बाई म्यू का नॉट का डायमेंशन। तो जब सारे डायमेंशंस को यहाँ पुट करते हैं, ये ई का डायमेंशन, बी का डायमेंशन, इसका डायमेंशन, तो आप इसको सॉल्व कर रहे हैं तो दिखाई एक एम एक एम कट जाने वाला है, ए स्क्वायर ए स्क्वायर भी कैंसिल हो जाने वाले हैं, ठीक है। टी के पावर में क्या हो, देखिए टी स्क्वायर टी स्क्वायर भी कट जाने वाला, एल और एल भी कट जाने वाला है। तो जब आप इसे निकालते हैं तो एस की जो डायमेंशन आता है वो आता है एम टी माइनस टू, ठीक है। प्लस वन लिखने का मतलब है एक एम एक एम कट गया तो सिर्फ एम बचा हुआ था, ठीक है। आई होप कि आपको यहाँ तक सारी बातें समझ में आ गई होगी। अब जो ध्यान से देने वाली बात है कि एस इज इक्वल टू होता है पावर बाई एरिया। पावर का क्या होता है, पावर होता है क्या होता है, एनर्जी या वर्क बाई टाइम, और वर्क क्या होता है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। मतलब बेसिक से बताते चल रहा हूँ, ठीक है, एक एक चीज़ को। फोर्स का होता है M L T minus two, distance का होता है एल, टाइम का होता है टी, एरिया का क्या होता है एल स्क्वायर। तो एल स्क्वायर ऐसे भी कैंसिल हो जाएंगे, तो आपके पास बच जाने वाला है एम टी के पावर में माइनस थ्री। आप देख सकते हैं कि ये डायमेंशन जो अभी यहाँ आया है, ओके, ये डायमेंशन जो अभी यहाँ आया हुआ है वो बिल्कुल सेम है, ठीक है। ये थोड़ा सा कलर चेंज हो गया, बट आई होप कि आप इसे खुद से एडजस्ट, अ, कर रहे होंगे। बेसिक आपको बात सारी समझ में आ गई होगी। कोई भी अगर डाउट हो तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके, उम, पूछ सकते हैं, और वीडियो अगर अच्छा हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। Thank you.